तो पहले आज का कंटेंट जरा देख लीजिए। आज की क्लास में मैं आपको बेसिक्स पढ़ा दूंगी एक्सक्रीटरी सिस्टम के, साथ ही साथ structure of kidney, blood supply to the nephron and kidney. दो टाइप के नेफ्रॉन होते हैं, एक तो कॉर्टिकल नेफ्रॉन होता है और जक्सा मेड्यूलरी नेफ्रॉन, इन दोनों के बारे में हम पढ़ेंगे। जक्सा मेड्यूलरी अपैरेटस भी एक होता है, ग्लोमेरुलर फिल्टरेशन और इसके साथ regulation of the glomerular filtration. तो ये आज की क्लास का कंटेंट है जो हमें कवर करना है। चलिए तो फिर शुरू करते हैं। देखिए, तो जब हम एक्सक्रीशन की बात करते हैं ना, तो एक्सक्रीशन मतलब कि सिंपली आपको पता है कि एक्सक्रीट आउट कर देना, उसी से बना होता है एक्सक्रीशन, ठीक है। तो जब भी आप किसी भी वेस्ट मटेरियल को बॉडी से बेसिकली एक्सक्रीट करते हैं, बाहर निकालते हैं, तो वो आपका एक्सक्रीशन कहलाता है। अब ये किसी भी तरीके का एक्सक्रीशन हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, अगर हम स्वेटिंग की बात करें तो ड्यूरिंग स्वेटिंग होता क्या है, बॉडी में अगर excess amount of xenobiotic compound है तो उनको स्वेटिंग के थ्रू बाहर किया जाता है। दूसरा होता है यूरिन एक्सक्रीशन, तो जो आपके फ्लूइड मटेरियल होते हैं उनमें भी अगर कोई आपके टॉक्सिक मॉलिक्यूल है, यूरिन है, यूरिक एसिड है, क्रेटिनाइन है, तो इन सबको एक्सक्रीट आउट किया जाएगा, लेकिन किसके थ्रू किया जाएगा, यूरिन के थ्रू किया जाएगा। एक होता है फीकल बेस्ड मटेरियल एक्सक्रीशन, जो कि हमने डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ा। तो ये जितने भी वेस्ट मटेरियल थे बॉडी के, उनको बाहर निकालना ही एक्सक्रीशन कहलाता है। लेकिन जब हम मेजोरिटी की बात करते हैं एक्सक्रीशन सिस्टम की, तो एक सिस्टम होता है जिसको कहा जाता है यूरिनरी सिस्टम। तो यूरिनरी सिस्टम में बेसिकली हम फोकस करते हैं यूरिन के ऊपर या फिर जो फ्लूइड बेस्ड मटेरियल है उसके एक्सक्रीशन के बारे में। तो जो आपका एक्सक्रीशन सिस्टम है और urinary system both are different term. Excretion जिसमें सारा ही वेस्ट मटेरियल का एक्सक्रीशन आएगा, चाहे फिर आप फीकल मटेरियल की बात करें या तो आप स्वेटिंग की बात करें या फिर आप यूरिन एक्सक्रीशन की बात करें। लेकिन यूरिनरी सिस्टम में केवल और केवल यूरिन एक्सक्रीशन के बारे में हम पढ़ते हैं। तो जो एक्सक्रीशन सिस्टम के मेजर ऑर्गन है दैट इज किडनी, ठीक है। तो किडनी का काम ही फिल्टरेशन में है, यूरिन फॉर्मेशन में है, इसीलिए एक्सक्रीशन सिस्टम में जो मेजर ऑर्गन है किडनी, इसीलिए हम यूरिनरी सिस्टम को इसी के अंदर पढ़ते हैं।
लेकिन ये बेसिक डिफरेंस होता है जो आगे चल के आपको क्लियर होगा। तो जब भी अगर एक्सक्रीशन टर्म इस्तेमाल किया जाए, इसका मतलब ये है कि आप वेस्ट मटेरियल का रिमूवल करा रहे हैं। अब वो यूरिन भी हो सकता है, फीकल मटेरियल भी हो सकता है, स्वेट के थ्रू भी एक्सक्रीशन होता है। लेकिन जब हम यूरिनरी सिस्टम की बात कर रहे हैं, मतलब यहाँ पर बेसिकली यूरिन एक्सक्रीशन की बात की जाएगी। तो पहले मैं आपको एक्सक्रीशन सिस्टम के बारे में थोड़ा सा बताऊंगी, उसके बाद हम फोकस करेंगे यूरिनरी सिस्टम के ऊपर। ठीक, तो ये जो है कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन थी। अब देखिए वो ही यहाँ पर पहली लाइन में लिखा है कि excretory सिस्टम जो है एक vital part of the body होता है, जिसमें हम एलिमिनेशन की बात करते हैं। किसके एलिमिनेशन की? वेस्ट प्रोडक्ट के एलिमिनेशन की। अब ये वेस्ट प्रोडक्ट कुछ भी हो सकता है, कहीं से भी एलिमिनेट हो सकता है। वैसे फूड की बात करें तो faecal material as a waste product था। अगर हम स्वेटिंग की बात करें तो उसमें जो स्वेट होता है वो एज अ वेस्ट मटेरियल होता है। अगर हम यूरिन की बात करें या यूरिनरी सिस्टम की बात करें तो वहां पर urine as a waste product होता है। तो ये बात हो गई आपके सिंपल excretory सिस्टम की। अब excretory सिस्टम का जो मेजर ऑर्गन है, जैसे सर्कुलेटरी सिस्टम में एक मेजर ऑर्गन था जो हार्ट था, रेस्पिरेटरी सिस्टम में एक मेजर ऑर्गन था जो कि लंग था, और डाइजेस्टिव सिस्टम में काफी सारे ऑर्गन मिलके एक डाइजेस्टिव सिस्टम को बना रहे थे। तो वैसे ही जब हम एक्सक्रीशन की बात करते हैं तो यहाँ पर भी एक मेजर ऑर्गन काम करता है, दैट इज किडनी। तो किडनी क्या होता है भाई? बी शेप्ड ऑर्गन है जो कहाँ प्रेजेंट होता है? Either side of the backbone. अगर आप बात करें किडनी का क्या काम है, ये फिल्टर करता है ब्लड को और रिमूव करेगा वेस्ट प्रोडक्ट को और excess of the water and finally produce करता है यूरिन। इसीलिए इस पूरे सिस्टम का नाम आगे जाके पड़ेगा यूरिनरी सिस्टम। एक चीज। दूसरी चीज ये है, जब हम सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ रहे थे तो मैंने उसमें आपको ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के बारे में कहा था। लेकिन अब जैसे ही ब्लड किडनी तक आता है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया था हार्ट में एओर्टा था, लेफ्ट वेंट्रिकल में, जहां से पूरे के पूरे ब्लड का डिस्ट्रीब्यूशन होना था। अब जब आपका ब्लड पूरा का पूरा सर्कुलेट तो हो रहा है तो एक बार वो किडनी से आके जरूर निकलेगा। तो जैसे ही वो किडनी में आएगा तो अब उस ब्लड को क्या किया जाएगा, फिल्टर्ड किया जाएगा। तो यहाँ पर प्योरिटी और इम्प्योरिटी की बात होती है। तो किडनी में जो ब्लड आपका प्योर होता है, जो फिल्टर होता है, that is called pure blood, और जो आपका फिल्टर नहीं है, जो अभी आएगा फिल्टरेशन के लिए, that is called impure blood. तो किडनी के कॉन्टेक्स्ट में उसको कर, कहना प्योर एंड इम्प्योर ठीक है, लेकिन ब्लड जब भी हम हार्ट के केस में बात करते हैं तो that is called oxygenated and deoxygenated blood. ठीक है, अब इसके बाद हम बात करें यूरेटर की, तो यूरेटर जो होता है उसका काम क्या होगा, वो कैरी करता है यूरिन को, और यूरिन को कहाँ से कैरी करता है, फ्रॉम द किडनी, और लेके जाएगा यूरिनरी ब्लैडर तक। फिर आता है आपका यूरिनरी ब्लैडर, तो ये स्टोर करके रखता है एक, यूरिन को और फिर इसको एक्सक्रीट आउट करता है। यूरेथ्रा एक पैसेज वे होता है जो कि यूरिन को बाहर निकालने के काम आता है, एग्जिट करता है यूरिन को फ्रॉम द बॉडी। अब अगर आप सिस्टम की बात करें तो ये सिस्टम क्यों जरूरी है, क्या जरूरत है आपके एक्सक्रीटरी सिस्टम की या यूरिनरी सिस्टम की? तो ये जो यूरिनरी सिस्टम है ये बेसिकली इंश्योर करता है या मेंटेन करता है internal chemical balance, that is called homeostasis, और प्रिवेंट करता है डैमेजेस को। क्योंकि जब अभी मैं पूरा आपको एक्सक्रीशन पाथवे समझाऊँगी तो उसमें बहुत सारे जो जीनोबायोटिक कंपाउंड होते हैं, ड्रग होते हैं, टॉक्सिक मॉलिक्यूल होते हैं, उन सबको बॉडी से बाहर निकाला जाता है। तो अगर ये सिस्टम ना हो, जो ब्लड है वो पूरे तरीके से प्योर ना हो, वो इम्प्योर रहा है, तो उसमें जो भी आपके टॉक्सिक मॉलिक्यूल हैं वो अल्टीमेटली क्या ऑर्गन को डैमेज करेंगे। तो इसीलिए ये जो आपका सिस्टम है, एक तो होमियोस्टेसिस मतलब इंटरनल केमिकल बैलेंसिंग और साथ ही साथ डैमेज से प्रिवेंट करता है। एक टर्म आता है दैट इज कॉल्ड नेफ्रोलॉजी। तो नेफ्रोलॉजी एक साइंटिफिक स्टडी है जिसमें हम किडनी की एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और पैथोलॉजी तीन चीजों की स्टडी करते हैं। क्योंकि किडनी की जो फंक्शनल यूनिट है उसको कहा जाता है नेफ्रॉन, तो ऑब्वियस सी बात है किडनी की अगर आप एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और पैथोलॉजी मतलब डिजीज वाली कंडीशन की बात कर रहे हैं तो उस स्टडी को एक ब्रांच के अंतर्गत स्टडी किया जाता है दैट इज कॉल्ड नेफ्रोलॉजी। और एक होता है यूरोलॉजी। तो यूरोलॉजी अगेन एक ब्रांच है मेडिसिन की जहाँ पर स्टडी करा जाता है मेल एंड फीमेल के यूरिनरी सिस्टम को और साथ ही साथ मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को। क्या कोई बता सकता है कि यूरोलॉजी में, चलिए ठीक है, मेल और फीमेल के यूरिनरी सिस्टम की बात करी जा रही है, ये तो समझ में आ रहा है कि यूरिनरी सिस्टम मतलब यूरोलॉजी, लेकिन यहाँ पर मेल रिप्रोडक्टिव की स्टडी भी अगर आप कर रहे हैं, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की भी स्टडी कर रहे हैं, तो वो स्टडी भी आपकी यूरोलॉजी ब्रांच में जाती है। ठीक, तो ये दो टर्म्स होते हैं जिनके बारे में डिफरेंस क्या है वो जानना आपके लिए जरूरी है। चलिए तो इसके बाद ऑर्गन जरा देख लीजिए कि यूरिनरी सिस्टम में कौन-कौन से ऑर्गन होते हैं। ये specially urinary system in female यहाँ पर दिखाया गया है। मेल में थोड़ा सा वेरिएशन होता है यूरेथ्रा के केस में, तो जब मैं आपको लास्ट डिफरेंसेस बताऊंगी तो हम वहां पर बताएंगे, लेकिन ये पूरा का पूरा आपका फीमेल यूरिनरी सिस्टम है। तो यहाँ अगर आप देखेंगे तो जरा याद करिए, हमने डायाफ्राम पढ़ा था जो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम के केस में पढ़ा था, उसके बाद हमने ईसोफेगस देखा था और ईसोफेगस हमने डाइजेस्टिव सिस्टम के केस में देखा था, और ईसोफेगस के नीचे था स्टमक। तो जो आपका डाइजेस्टिव ऑर्गन होता है, जो आपका डाइजेस्टिव ऑर्गन सिस्टम है, वो पूरा का पूरा आपकी वेंट्रल साइड पे, और किडनी जो है उसी डाइजेस्टिव सिस्टम में पीछे की तरफ प्रेजेंट होती है। पीछे की तरफ मतलब आपकी डोर्सल साइड में। तो अगर आपको याद हो लीवर में हमने कुछ इंप्रेशन के बारे में पढ़ा था, वहां हमने एक टर्म इस्तेमाल करा था that is called supra renal impression and renal impression. तो बिल्कुल यहां कहीं पे आपका जो है आगे की तरफ लीवर जो है वो आपका प्रेजेंट होगा राइट हैंड साइड पे, at the same time left hand side पे आपका स्टमक होगा, पेनक्रियाजेस वगैरह होंगे, तो इन्हीं किडनी की वजह से वहां आपका जो है इंप्रेशन पड़ता है। तो किडनी जो है वो डोर्सल साइड पे और डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो आगे की तरफ मतलब वेंट्रल साइड पे प्रेजेंट होता है। चलिए बिल्कुल, क्योंकि जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जब हम पढ़ेंगे तो वहां पर जब भी हम एक्सक्रीशन ऑर्गन यूरेथ्रा की बात करते हैं तो उसकी ओपनिंग और साथ ही साथ मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की ओपनिंग जो है वो सेम होती है। ठीक है, इसके बाद अगर आप यहां देखेंगे तो ईसोफेगस के नीचे ही फिर आपका लेफ्ट हैंड साइड पे जो किडनी होगा उसको लेफ्ट किडनी कहा जाएगा और राइट हैंड साइड पे जो होगा that is called right kidney. अब यहाँ पर एड्रीनल ग्लैंड भी प्रेजेंट होती है, जैसा कि हमने देखा था एंडोक्राइनोलॉजी में। तो लेफ्ट हैंड साइड पे जो प्रेजेंट होगी ग्लैंड उसको लेफ्ट एड्रीनल या फिर सुप्रा रीनल ग्लैंड कहा जाता है। राइट हैंड साइड पे प्रेजेंट होगी तो राइट हैंड या फिर राइट एड्रीनल ग्लैंड कहा जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आर्टरीज और वेन भी प्रेजेंट होती है और यहाँ पर जो है आर्टरी और वेन का अब आपको पता है क्यों प्रेजेंस है, क्योंकि प्योर इम्प्योर होना ब्लड एक अलग बात है, लेकिन ब्लड का सप्लाई तो पूरे ऑर्गन में होना है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर आर्टरी और वेन प्रेजेंट होंगी। तो नाम भी कुछ उस तरीके का है, रीनल आर्टरी, क्योंकि किडनी में प्रेजेंट है, राइट हैंड साइड में है, तो राइट रीनल आर्टरी, आर्टरी होगा तो प्योर ब्लड को कैरी करेगी। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो लेफ्ट रीनल वेन, क्यों? क्योंकि इम्प्योर ब्लड को या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को जो है वो कैरी कर रही है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को।
फिर आगे चल के अगर हम देखें तो यहाँ पर जो आपका यूरेटर होता है, ये जो आपका पूरा का पूरा यूरेटर है, ये भी राइट और लेफ्ट होगा, एक राइट किडनी से निकलेगा, एक लेफ्ट किडनी से। तो जो राइट हैंड साइड की तरफ है that is called right ureter, जो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ होगा that is called left ureter. इसके बाद अटैच्ड होता है आपका यूरिनरी ब्लैडर। तो यूरिनरी ब्लैडर एक ही होता है अगर नंबर की बात करें, और यहीं पर ये पॉकेट टाइप स्ट्रक्चर होता है जिसमें स्टोर होगा पूरा का पूरा यूरिन। एंड फाइनली होता है यूरिथ्रा, जो कि क्या करता है, एक एग्जिट पॉइंट होता है जहां से यूरिन बॉडी के बाहर जो है निकलता है। और यहां पर अगर आप बात करेंगे तो ये देखिए ये रेक्टम है, और रेक्टम के बाद अगर आप बात करें तो इंफीरियर वेना कैवा होगी, और यही इंफीरियर वेना कैवा क्योंकि नीचे के पोर्शन की बात हो रही है तो नीचे का पूरा ब्लड इंफीरियर वेना कैवा, ऊपर का जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है सुपीरियर वेना कैवा के थ्रू राइट एट्रियम में जाता है। तो यहां पर होगा। और ये होता है आपका एब्डोमिनल एओर्टा, मतलब ये जो है आपके ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर रहा होगा। तो ये कुछ आपके बेसिक ऑर्गन होते हैं जो पूरे के पूरे यूरिनरी सिस्टम में आप पढ़ते हैं। ठीक, अब इसके बाद ये डायग्राम जो है बिल्कुल सेम डायग्राम है, लेकिन ये एक ओरिजिनल किडनी का डायग्राम है। जब भी हम कभी किडनी को आइसोलेट करते हैं तो कलर वेरिएशन, जबकि किडनी को आप देखेंगे तो डार्क रेडिश कलर की दिखती है, लेकिन दिखने में कुछ ऐसा होता है। जैसे लास्ट डायग्राम हमने इतना कलरफुल देखा, वो ऐसे कलरफुल नहीं होता है, कुछ इस तरीके का डायग्राम आपको देखने को मिलता है। तो ये देखिए ऊपर की तरफ जो प्रेजेंट है ग्लैंड है, adrenal gland, supra renal gland, और यहां पर अगर आप देखेंगे so that is inferior vena cava, और ये है आपकी सुप्रा रीनल आर्टरी जो कि ऊपर की तरफ है। ये है आपकी रीनल आर्टरी जो कि मेन ब्रांच होती है। रीनल वेन अगेन ये मेन ब्रांच होती है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करेगी। फिर किडनी है और यूरेटर है। तो चूंकि ये एक किडनी का है, ऐसे ही जो लेफ्ट हैंड साइड की किडनी होगी तो सेम स्ट्रक्चर वहां भी प्रेजेंट होगा। तो बिल्कुल वही नोमेनक्लेचर है, बस प्रीवियसली हमने कंप्यूटर जनरेटेड इमेज देखी, ये एक ओरिजिनल इमेज है किडनी की। अगर अब आप फंक्शंस की बात करें कि भाई यूरिनरी सिस्टम का क्या फंक्शन है, तो फंक्शन वो ही है जो हमने पहले ही जान लिया, लेकिन कुछ और अगर हम इसे डेप्थ में पढ़े तो एक तो पहला फंक्शन है कि ये रेगुलेट करता है ब्लड वॉल्यूम को और साथ ही साथ कंपोजिशन को। ऑब्वियसली बात है किडनी ब्लड वॉल्यूम को, क्योंकि जब हम सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ रहे थे तो हमने प्रेशर्स देखे थे, फिर हमने वॉल्यूम देखा था, तो क्या होगा कि जितनी ज्यादा, क्योंकि ये जो मिनरल्स है, जो सोडियम आयंस होते हैं, मिनरल्स होते हैं, उनके एक्सक्रीशन में भी हेल्प करती है। तो अगर बॉडी से ये सारे के सारे या जो आपके अनवांटेड आयन है, मिनरल्स है, डैमेज जितने भी जीनोबायोटिक कंपाउंड है, उनको एक्सक्रीट कर देगी तो आपका पूरा का पूरा ब्लड वॉल्यूम नॉर्मल रहता है। लेकिन अगर एक्सक्रीशन कम होगा तो ऑब्वियस सी बात है आपके ब्लड वॉल्यूम और ब्लड के कंपोजिशन पे भी इफेक्ट पड़ता है। तो किडनी जो है वो रेगुलेट करती है। दूसरा, ये ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करती है, ब्लड के पीएच को मेंटेन करती है और ग्लूकोज लेवल को भी मेंटेन करती है। क्योंकि होता क्या है, ब्लड में अगर ग्लूकोज का लेवल ज्यादा है तो किडनी में जैसे ही ब्लड आता है तो उसको एक बार और रीएब्जॉर्ब कर दिया जाता है। कैसे होता है आगे आपको पता चलेगा। तो इस तरीके से किडनी आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को भी मेंटेन करती है और प्रोड्यूस करती है ये दो हार्मोन को। किडनी जो है वो दो हार्मोन को प्रोड्यूस करती है, एक तो है आपका कैल्सीट्रायोल और दूसरा है एरिथ्रोपोइटिन। तो कैल्सीट्रायोल विटामिन डी के एक्टिवेशन, और वहीं पर अगर आप एरिथ्रोपोइटिन की बात करें तो ये आरबीसी के मैचुरेशन और प्रोडक्शन में हेल्प करता है और फाइनली एक्सक्रीट आउट कर देती है यूरिन को। तो इसका एक ही काम नहीं है कि केवल और केवल ये यूरिन को एक्सक्रीट आउट करे, उसके अलावा भी ब्लड वॉल्यूम, ब्लड के composition, pH, pressure, glucose level, इन सब में भी इसका काम होता है। और दो हार्मोन भी यहाँ से सिक्रेट होंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो भी बॉडी फिजियोलॉजी में काम करेंगे। यूरेटर से ट्रांसपोर्ट होनी है यूरिन फ्रॉम द किडनी से आएगा यूरिनरी ब्लैडर में, तो ये एक कनेक्टिविटी होती है। तो यूरेटर किस किस के बीच की कनेक्टिविटी है? किडनी से यूरिनरी ब्लैडर तक की। यूरिनरी ब्लैडर का काम है स्टोर करना यूरिन को एंड फाइनली कहाँ भेजता है? यूरेथ्रा में। और यूरेथ्रा बेसिकली एक कैनाल टाइप स्ट्रक्चर होता है, एक गेटवे होता है जो बेसिकली एक्सक्रीट कर देगा यूरिन को एंड फाइनली डिस्चार्ज हो जाती है यूरिन फ्रॉम द बॉडी। तो ये फंक्शंस होते हैं आपकी यूरिनरी सिस्टम के। अब इसके बाद सबसे पहले मैं आपको थोड़ा डिटेल में एक्सटर्नल स्ट्रक्चर बताऊंगी, क्योंकि इंटरनल स्ट्रक्चर जानने से पहले जरूरी है एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बारे में जानना। तो अगर ये इमेज बहुत ज्यादा क्लियर नहीं है तो परेशान नहीं होना है, जो हमने अभी डायग्राम देखा बिल्कुल वही डायग्राम है, बस इसमें एक से दो नाम एक्स्ट्रा है तो वो मैं आपको बता दूंगी। तो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर मतलब अगर आप किडनी को आइसोलेट करें, उसमें अगर आपने कोई भी सेक्शनल नहीं करा है, किसी भी तरीके का कोई कट नहीं करा है, तो किडनी आपको कुछ इस तरीके से दिखती है, जिसमें आपको क्या-क्या दिखता है। तो अगर आप बात करें तो सबसे पहले तो आपकी होती है सुपीरियर सुप्रारीनल आर्टरीज। तो सुप्रारीनल मतलब कि जो आपकी एड्रीनल ग्लैंड है तो वो भी तो एक पार्ट ही है, तो ग्लैंड में भी तो आपकी सेल ही है, एपिथेलियल सेल जो कि सिक्रेट कर रही है हार्मोन का, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ भी ब्लड वेसल्स होना चाहिए। तो ऊपर की तरफ जो आपको दिख रही है ब्लड वेसल्स, ये आर्टरीज है, that is suprarenal arteries. फिर इसके बाद जो मिडिल में होंगी उनको नाम दिया गया है सुप्रा या मिडिल सुप्रा रीनल आर्टरी। जो ऊपर की तरफ है तो वो सुपीरियर है, जो मिडिल में है तो उनका नाम रख दिया गया मिडिल आर्टरीज। लेकिन है ये एड्रीनल ग्लैंड की तो नाम है मिडिल सुप्रा एड्रीनल आर्टरीज या सुप्रा रीनल आर्टरीज। नीचे की तरफ जब आप थोड़ी आते हैं तो यहाँ पर भी आपको एक रीनल आर्टरी दिखेगी, फिर रीनल वेन है, और इसके अलावा यहाँ एक रीजन होता है दैट इज कॉल्ड हाइलम। तो हाइलम जो है वो एक टर्म है, हाइलम जो है या हाइलम ऑफ द किडनी या रीनल हाइलम एक टर्म होता है जहां पर दिखाते हैं तीन कनेक्टिविटी को, जहां पर दिखाते हैं तीन कनेक्टिविटी को। कौन कौन सी कनेक्टिविटी होगी? एक तो होगी यहां से आपकी आर्टरीज आती हैं, दूसरी आती है आपकी वेन, और साथ ही साथ यहां पर आपका यूरेटर जो है वो पूरा कनेक्टेड होता है। तो बस वही चीज यहाँ पर दिखाई गई है। अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे देखेंगे डायग्राम में तो कुछ टिश्यूज भी प्रेजेंट होते हैं। एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की जब हम बात करें तो ऐसा तो है नहीं कि केवल किडनी, किडनी के ऊपर कोई ना कोई एक प्रोटेक्टिव लेयर जरूर होगी। तो इस डायग्राम में बस उसी थोड़ी सी प्रोटेक्टिव लेयर के बारे में बताया गया है। जैसे एक है फाइब्रस कैप्सूल, एक होता है आपका पेरीन्यूक्लियोलिक फैटिक टिश्यू या पेरीनेफ्रिक फैट टिश्यू भी इसको कहा जाता है। तो कैप्सूल जो है, जिसे आप रीनल कैप्सूल बेसिकली कहते हैं, वो ही आपकी किडनी की आउटर मोस्ट कवरिंग है जो कि बनी होती है आपकी फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू की, तो इसीलिए इसको फाइब्रस कैप्सूल भी कहा जाता है। और बाकी अगेन जो मैं आपको बता चुकी, रीनल आर्टरी, वेन होगा, hilum of the kidney, ureter होगा, इंफीरियर सुप्रारीनल आर्टरीज, और वही जो आपकी एड्रीनल ग्लैंड में जिस डायरेक्शन में आर्टरीज निकली है उस बेसिस पे उनका नाम है। ठीक, तो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में थोड़ा सा हम कैरेक्टर देख ले रहे हैं कि ये किडनी का साइज क्या होगा, मास क्या होगा। तो अगर आप किडनी की लेंथ के बारे में बात करें तो ये 10 से लेके 12 सेंटीमीटर, मतलब 10 से लेके 12 सेंटीमीटर, जो कि 4 से 5 इंच के बराबर आपकी किडनी की लेंथ होती है। और वहीं पर अगर आप इसकी विध की बात करें, चौड़ाई की बात करें, तो ये रहेगा आपका 5 से 7 सेंटीमीटर, जो कि 2 से 3 इंच के बराबर होता है। 3 सेंटीमीटर मतलब 1 इंच तक इसकी थिकनेस मानी गई है। अगर आप मास की बात करें, पूरा वेट की बात करें, तो किडनी जो है वो कितनी आपकी 135 से लेके 150 ग्राम तक का इसका वेट होता है। ओरिएंटेशन एंड लोकेशन मैंने आपको बताया कि ये कहाँ प्रेजेंट होती है आपकी, either to the vertebral column. तो बस इसका जो कॉनकेव मीडियल बॉर्डर है, of each kidney, ये फेस कहाँ होता है आपके वर्टिब्रल कॉलम, क्योंकि वर्टिब्रल कॉलम एकदम बीचों बीच से निकलने वाला आपका एक स्ट्रक्चर होता है। तो इसका जो कॉनकेव, कॉनकेव मतलब कि जो थोड़ा सा आर्च टाइप फॉर्मेशन होता है और जो अंदर की जहां से रीनल हाइलम की बेसिकली बात होती है, तो वो आपका कॉनकेव स्ट्रक्चर है जो कहां पर प्रेजेंट होगा, इसका फेस होता है वर्टिब्रल कॉलम की तरफ। Renal hilum is located near to the centre of concave border. तो जो आपका कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर है, तो ये आपका रीनल हाइलम होता है और ये वाला स्ट्रक्चर आपका वर्टिब्रल कॉलम की तरफ फेस किए रहेगा। अब क्या होता है रीनल हाइलम भाई? ये एक ऐसा एरिया होता है जहां पर मेनली आपका यूरेटर, जो अभी मैंने आपको बताया था, ब्लड वेसल्स मतलब इसमें आर्टरीज और वेन आएंगी, लिम्फेटिक वेसल्स और साथ ही साथ नर्व्स जो है वो इमर्ज होती हैं। तो किडनी में जहां से आपकी रीनल आर्टरी थी, रीनल वेन थी, यूरेटर था, वहां पे लिम्फेटिक वेसल्स भी होंगी, नर्व्स भी होंगी, ये सारी की सारी जिस स्ट्रक्चर से इमर्ज होती हैं that is called renal hilum. Tissue layer की अगर आप बात करें तो आउटर मोस्ट कवरिंग क्या था? कैप्सूल था। कैप्सूल है तो ऑब्वियस सी बात है नाम होगा रीनल कैप्सूल। तो ये स्मूथ होता है, ट्रांसपेरेंट शीट होती है जो बनी हुई होती है डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू की, और इसका काम क्या होगा? ऑब्वियस सी बात है आउटर मोस्ट कवरिंग है, कैप्सूल है, तो अगर किसी भी तरीके का कोई प्रेशर, कोई ट्रोमा किडनी पे पड़ेगा तो ये वहां पे एज अ प्रोटेक्शन का काम देगा, कई के अगेंस्ट ट्रॉमा, और साथ ही साथ ये हेल्प करता है, मेंटेन करेगा किडनी के शेप के लिए। अगर आप एडिपोज कैप्सूल की बात करें तो एडिपोज आपको पता चल रहा है, एडिपोज मतलब कि आपके फैटी टिश्यू होंगे, तो ये जो एडिपोज कैप्सूल होता है ये फैटी एसिड का बना हुआ होता है जो रीनल कैप्सूल के चारों तरफ प्रेजेंट होता है, और ये भी अगेन प्रोटेक्शन ही प्रोवाइड कराता है और साथ ही साथ किडनी को होल्ड किए रहता है एक पर्टिकुलर प्लेसेस पे। फिर आपका थर्ड टिश्यू की जो लेयर है वो है आपकी रीनल फेसिया। रीनल जो फे, फेसिया है ये basically thin layer of the dense irregular connective tissue की मिलके बनी हुई होती है। काम रहेगा, एंकर्ड करेगी किडनी को सराउंड टू द स्ट्रक्चर और एब्डोमिनल वॉल की तरह ये पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर को मेंटेन करके रखती है। तो ज्यादा कुछ नहीं है, बस एक्सटर्नल स्ट्रक्चर है जिसमें हमने देखा कि किडनी की लेंथ क्या होगी, उसका वेट क्या होगा, ओरिएंटेशन इसका क्या होता है, टिश्यू लेयर जो है एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की बात हो रही है तो कौन कौन सी टिश्यू लेयर बेसिकली प्रेजेंट होती है, तो रीनल कैप्सूल है आपका, एडिपोज कैप्सूल होता है और रीनल फेसिया होता है।
ठीक, अब हम बात कर लेते हैं इंटरनल स्ट्रक्चर की, जो, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो इंटरनल स्ट्रक्चर में आपने स्ट्रक्चर पहले कई बार पढ़ा होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कुछ स्ट्रक्चर होते हैं, जैसे कॉर्टेक्स है, मेड्यूला है। तो भाई ये क्या चीजें होती हैं, जरा इसको पहले आप समझने की कोशिश करिए। तो कुछ नहीं किया है, बस आपको, आपने जैसे ही किडनी को ट्रांसवर्स किया तो इसका ट्रांसवर्स सेक्शन जब आप देखेंगे तो कुछ एक रीजन होता है, दैट इज आउटर रीजन। तो ये जो जितना भी आउटर रीजन होता है ये पूरा का पूरा कहलाता है आपका कॉर्टेक्स, क्योंकि कॉर्टेक्स का मतलब ही होता है आउटर साइड और मेड्यूला मतलब की होता है सेंट्रल पार्ट या फिर इनर साइड। तो यहाँ पर क्या है आपका ये पूरा का पूरा कॉर्टेक्स है। तो आउटर साइड जैसे ब्रेन में हमने देखा था, जो हमारा सेरिब्रम था, वहाँ पर भी हम कॉर्टेक्स की बात कर रहे थे। तो कॉर्टेक्स मतलब कि जो आपकी आउटर साइड होगी और इसकी कुछ एक पर्टिकुलर लेंथ होती है, यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरा एरिया आपका कॉर्टेक्स कहलाता है, इतना। फिर इसके बाद आता है मेड्यूला, जिसको कहा जाता है रीनल मेड्यूला। तो रीनल मेड्यूला मतलब कि जो डीपेस्ट पार्ट होता है, तो कॉर्टेक्स से लगा हुआ जो आपके नीचे तक जाता है, that is called renal medulla. तो बस दो आपके मेजर पार्ट है, एक तो रीनल कॉर्टेक्स है, दूसरा है आपका रीनल मेड्यूला। तो रीनल मेड्यूला में आपको काफी सारे फंक्शनल स्ट्रक्चर मिलेंगे, क्योंकि कॉर्टेक्स में आप देखेंगे तो आपको ज्यादा कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन जैसे ही आप अंदर की तरफ आ रहे हैं तो आपको काफी सारे पाइप जैसे स्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ ये एक स्ट्रक्चर दिख रहा है जो पिरामिड के जैसे है, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ स्ट्रक्चर आपको मिल, मिले होंगे यहाँ पे मेड्यूला पार्ट में। तो देखिए, अब अगर आप रीनल मेड्यूला की बात करें तो यहाँ पर अगर आप सबसे पहले स्ट्रक्चर को देखेंगे तो एक टर्म है that is called renal column, ठीक। तो रीनल कॉलम मतलब क्या होता है? कॉलम मतलब बेसिकली एक स्ट्रक्चर की बात होती है या फिर एक गैप की बात हो रही है कि एक पिरामिड है, दूसरा पिरामिड है, फिर तीसरा पिरामिड है, तो उन दोनों के बीच में जो थोड़ा सा ब्लैंक रीजन है इन दोनों पिरामिड के बीच में, उसी को कहा जाता है कॉलम, क्योंकि ये कॉलम शेप स्ट्रक्चर बनाता है। तो ऑब्वियस सी बात है जो आपके रीनल पिरामिड, क्योंकि ये पूरे के पूरे आपके पिरामिड हैं, तो इन दो पिरामिड के बीच में ये जो आपको खाली जगह दिख रही है कॉलम शेप, इसी को कह दिया गया है रीनल कॉलम। रीनल पिरामिड आप समझ गए। और पिरामिड का जो आप एपेक्स देखेंगे, अगर आप पिरामिड को कुछ इस तरीके से बनाते हैं तो पिरामिड यही कहलाता है। जैसे अगर आपको एक सिंपल सा स्ट्रक्चर बनाना है पिरामिड का, तो आप ऐसा कुछ पिरामिड बनाएँगे तो ये रीजन आपका कहलाएगा एपेक्स और दूसरा रीजन कहलाता है आपका बेस।
तो बिल्कुल ऐसा ही आपके इस पिरामिड में है। तो ये रीजन जो है इसका ये कहलाएगा एपेक्स और ये वाला रीजन कहलाएगा बेस। तो जो आपका रीनल एपेक्स होता है, ये जो आपका रीनल एपेक्स होता है, इसी को कहा जाता है रीनल पेपिला, ठीक। और दूसरा जो स्ट्रक्चर है वो कहलाएगा आपका रीनल बेस, जो पिरामिड का है, that is renal pyramid base. इसके बाद आता है रीनल साइनस। तो रीनल साइनस आपका ये वाला स्ट्रक्चर होता है, इसका क्या फंक्शन है वो आगे चल के मैं आपको बताऊंगी। तो ये जो आपको यहाँ पर पूरा जगह दिख रहा है that is called renal sinus. Outer most covering आपकी कैप्सूल है जिसे रीनल कैप्सूल कहा जाता है। और यहीं पर ये जो मेड्यूला वाला पार्ट है, ये जो पिरामिड वाला पार्ट है मेड्यूला में, तो यहीं पर आपके नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं और इनकी अगर आप ओपनिंग देखेंगे तो ये कॉर्टेक्स रीजन में होती है। तो नेफ्रॉन का जो कैप्सूल वाला पार्ट है, glomerulus part, that is glomerulus या बोमेन कैप्सूल, ये आपके कॉर्टेक्स रीजन में प्रेजेंट होता है और बाकी के पूरा जो नेफ्रॉन है वो आपके मेड्यूला में धंसा हुआ होता है। तो कॉर्टेक्स में अगर आप फंक्शनल यूनिट की बात करें that is nephron, तो जो बोमेन कैप्सूल वाला पार्ट है वो आपका प्रेजेंट होगा कॉर्टेक्स में। रिमेनिंग पार्ट आपका कहाँ इंसर्टेड होता है, that is medulla. तो बस ये वही नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है। इसके अलावा ये पाथवे बताया गया है यूरिन ड्रेनेज का, या फिर कैसे पूरी की पूरी यूरिन ड्रेन होती है। तो जैसे होगा क्या, ये नेफ्रॉन से होते हुए कलेक्टिंग डक्ट में, फिर पेपिलरी डक्ट में, माइनर कॉर्टेक्स होता है, मेजर कैलेक्स, माइनर कैलेक्स होता है, मेजर कैलेक्स होता है, फिर रीनल पेल्विक में और यूरेटर में और फिर यूरिनरी ब्लैडर में आती है। तो यहां पर अगर आप कलेक्टिंग डक्ट देखें तो नेफ्रॉन का जो मेड्यूला में धसा हुआ पार्ट है, एक यहाँ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, that is called collecting duct. नाम से पता चल रहा है कलेक्ट करेगी, तो जो भी यूरिन है उसको काफी सारे पार्ट से जो है ये कलेक्ट करने वाली है। उसके नीचे का part that is called papillary duct. ये पेपिलरी डक्ट इसीलिए है क्योंकि ये रीनल पेपिला के करीब होती है। यही होता था आपका रीनल पेपिला यहाँ पे, तो ऑब्वियस सी बात है अगर कोई डक्ट इसके करीब होगी तो उसका नाम रख दिया गया रीनल पेपिलरी डक्ट। फिर इसके बाद आता है आपका माइनर कैलेक्स। जो माइनर कैलेक्स होता है ये पूरा स्ट्रक्चर होता है, और मेजर कैलेक्स मतलब कि जो थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रक्चर होगा। इसके बाद आता है रीनल पेल्विक, जो एक लार्ज स्ट्रक्चर होता है और रीनल पेल्विक से ही अटैच्ड होता है क्या, यूरेटर, और यूरेटर के बाद आता है आपका यूरिनरी ब्लैडर। तो ये अगर आप देखेंगे ये पूरा का पूरा यूरेटर है, तो यहाँ पे जो यूरेटर का एक्सटर्नल स्ट्रक्चर होता है इसी में आपका मेजर माइनर कैलेक्स और साथ ही साथ रीनल पेल्विक और उसके बाद यूरेटर और यूरिनरी ब्लैडर तक पूरा का पूरा स्ट्रक्चर आता है।
तो क्या आपको समझ में आया कि इंटरनल एनाटॉमी क्या होती है? क्योंकि इस सारी पोजीशन को माइंड में रखना बहुत जरूरी है। जब अभी मैं आपको पूरा का पूरा ये फंक्शनल यूनिट बताऊंगी तो हम केवल और केवल नेफ्रॉन को पिकअप करेंगे। तो नेफ्रॉन जो है वो कैसे पूरे के पूरे यूरिन का फॉर्मेशन करता है, कैसे सिक्रेशन करता है, रीएब्जॉर्प्शन करता है, फिल्टरेशन करता है, तो आपके माइंड में जो है वो एक इमेज बननी चाहिए कि कैसे कैसे फॉर्मेशन हुआ होगा, ठीक। और साइड में इसीलिए आपको दिखा भी दिया गया है कि क्या आपका पूरा का पूरा पैसेज होगा यूरिन का। तो यहां पर जो कलेक्टिंग डक्ट है, तो नेफ्रॉन से यूरिन जो है पूरी की पूरी फिल्टरेट होके कलेक्टिंग डक्ट, फिर papillary duct, minor calyx, major calyx, रीनिंग, रीनल पेल्विक और उसके बाद यूरेटर और यूरिनरी ब्लैडर तक आती है, ठीक है। चलिए, तो जो चीज मैंने आपको बताई है उसी को एक बार लैंग्वेज फॉर्म में लिख दिया है, तो इसमें फटाफट रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले एक स्ट्रक्चर है रीनल कॉर्टेक्स। तो कॉर्टेक्स मतलब सुपरफिशियल है और ये आपका कलर देखे तो लाइट रेड कलर का ये कलर दिखता है। ये कहां से एक्सटेंड होता है? ये एक्सटेंड होता है फ्रॉम द रीनल कैप्सूल से लेके base of the renal pyramid तक ये प्रेजेंट होगा, क्योंकि पिरामिड जहां से मेड्यूला शुरू हो जाएगा, लेकिन जो पिरामिड का बेस है, क्योंकि एपेक्स तो आपके हाइलम की तरफ था, लेकिन जो आपका बेस था वो कॉर्टेक्स की एंडिंग को दिखाता है। तो अगर आप इसका पूरा का पूरा एरिया बता की बात करें तो कैप्सूल से लेके ये base of the renal, base of the renal pyramid तक होगा। यहां पर ही फंक्शनल यूनिट प्रेजेंट होती है नेफ्रॉन की, या फिर जो आपका ग्लोमेरुलस, एक्चुअली जो नेफ्रॉन है वो आपके कॉर्टेक्स एंड मेड्यूला रीजन दोनों में होता है, लेकिन अगर आप बोमेन कैप्सूल की बात करें तो वो आपके कॉर्टेक्स रीजन में होता है। मेड्यूला की बात करें तो ये डार्कर होता है, रेडिश ब्राउन कलर का इनर रीजन होता है। यहां पर आपके प्रेजेंट होते हैं pyramid like structure that is called renal pyramid. Renal pyramid है तो ऑब्वियस सी बात है दो पार्ट्स होंगे, एक तो एपेक्स होगा, एपेक्स मतलब कि रीनल पेपिला, और वहीं पर एक बेस होता है जिसे रीनल बेस कहा जाता है। और ये जो आपका पॉइंट होता है रीनल पिरामिड में, जो एपेक्स पार्ट होता है, ये कहाँ होता है? टुवर्ड्स द रीनल हाइलम। एक स्ट्रक्चर होता है जिसे कहा जाता है पेरेन्काइमा। ये आपने देखा नहीं है, लिखा नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल सिंपल है। ये आपका functional portion of the kidney होता है, जहां पर रीनल कॉर्टेक्स और रीनल पिरामिड दोनों के दोनों होंगे, उसी को कलेक्टिवली कहा जाता है पेरेन्काइमा। तो पेरेन्काइमा एक functional part of the kidney है। तो फंक्शनल यूनिट क्या है? नेफ्रॉन होगी। तो जहां से नेफ्रॉन आपका शुरू हुआ है और जहां तक ये खत्म हुआ है वो पूरा का पूरा पोर्शन आपका पेरेन्काइमा कहलाता है।
पेपिलरी डक्ट एंड कैलेक्स क्या थे भाई? तो पेपिलरी मतलब जो आपका फिल्टरेट है नेफ्रॉन से जब नीचे की तरफ आ रहा था तो वो आपकी पेपिलरी डक्ट में आया था, क्योंकि कलेक्टिंग डक्ट से वो पेपिलरी डक्ट में आया था। और ये जो आपका पेपिलरी स्ट्रक्चर है वो कहाँ पे प्रेजेंट था? एपेक्स ऑफ द पिरामिड। तो वो ही जो डक्ट नेफ्रॉन की जो पूरी की पूरी डक्ट थी कलेक्टिंग डक्ट के बाद, जिसका एरिया आपका एपेक्स ऑफ पिरामिड था, उसी डक्ट का नाम था पेपिलरी डक्ट। और दूसरा जो था एक कप लाइक स्ट्रक्चर थे कैलेक्स, दो टाइप के थे, एक तो माइनर था जो रिसीव करेगा filtrate from the papillary duct, और दूसरा था आपका मेजर कैलेक्स जो अगेन कलेक्ट करेगा फिल्टरेट को फ्रॉम द माइनर कैलेक्स। इसके बाद आ रहा था रीनल पेल्विस। तो रीनल पेल्विस जो था और यूरेटर था, यहाँ पर पूरी की पूरी यूरिन ड्रेन आउट करी जाएगी मेजर कैलेक्स से और आएगी आपकी रीनल पेल्विस में, जो कि एक लार्ज कैपिलरी या लार्ज कैविटी होती है। और इसके बाद ये जाता है यूरेटर में और यूरेटर के बाद आएगा यूरिनरी ब्लैडर में। और फाइनली एक जो स्ट्रक्चर था रीनल साइनस, तो रीनल साइनस एक स्ट्रक्चर होता है जहां पर कुछ पार्ट होते हैं किडनी के, वो कौन-कौन से पार्ट थे? जैसे एक रीनल पेल्विस था, कैलेक्स थे और साथ ही साथ ब्लड वेसल्स थी। तो रीनल हाइलम जहां पर मेजरली हम ब्लड वेसल्स और नर्व्स की बात करते हैं, और रीनल साइनस जहां पर हम ब्लड वेसल्स की तो बात करते ही करते हैं, साथ ही साथ रीनल पेल्विस और कैलेक्स मतलब माइनर और मेजर कैलेक्स का भी ये पार्ट होता है। और ये पूरा का पूरा कैसे मिलके बना हुआ होता है या इसको स्टेबलाइज कौन करता है? दैट इज एडिपोज टिश्यू, इस स्ट्रक्चर को करते हैं स्टेबलाइज। तो ये पूरा का पूरा इंटरनल स्ट्रक्चर है किडनी का या इंटरनल एनाटॉमी ऑफ किडनी, जिसमें कॉर्टेक्स है, मेड्यूला है और पेपिलरी डक्ट है, कैलेक्स है, फिर इसके बाद रीनल पेल्विस है, यूरेटर है एंड रीनल साइनस है। तो क्या किसी को कोई कंफ्यूजन है इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ किडनी में? तो फिर हम थोड़ा और आगे बढ़े। चलिए, तो ये जरा एक डायग्राम देख लीजिए। तो इंटरनल स्ट्रक्चर मैं आपको बता चुकी, लेकिन अगेन ये एक ओरिजिनल डायग्राम है। तो अगर आप किडनी को आइसोलेट करते हैं, उसको कट करते हैं, तो आपको कुछ इस तरीके के स्ट्रक्चर वहां पर देखने को मिलते हैं। तो ये देखिए, जो थोड़ा सा लाइट कलर की है, रेड कलर की है, that is called renal artery. वहीं पर अगर आप वेन की बात करें तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो ये आपको डार्क ब्राउन कलर की दिख रही होगी। ये क्या है आपका रीनल पेल्विस होता है, जो कि एक लार्ज कैविटी मानी गई है। फिर उसी से अटैच होता है आपका यूरेटर, ये मेड्यूला पार्ट होता है, फिर मेजर कैलेक्स आपका यहाँ पर होगा, उसके ऊपर होगा आपका माइनर कैलेक्स, और ये पूरा का पूरा क्या है रीनल कॉर्टेक्स, और आउटर मोस्ट जो कवरिंग होती है that is called renal capsule. तो कुछ इस तरीके से ये पूरा का पूरा एक original diagram of the kidney देखने को मिलता है।
कैलेक्स क्या है? तो कैलेक्स क्या है? कलेक्टर रीजन होता है। कलेक्टर मतलब इसको किसको कलेक्ट करना होता है, जरा आप इस डायग्राम को देखिए, यहां से आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ये आपका डायग्राम है। तो होता क्या है, ये नेफ्रॉन है, नेफ्रॉन में पूरा का पूरा फिल्टरेशन होता है और फिल्टरेशन होने के बाद जो भी आपका फिल्टर्ड होता है, फिल्टर्ड मतलब इसमें मान के चलिए यूरिन है, तो ये जो यूरिन है इसको कहाँ कलेक्टिंग डक्ट से नीचे की तरफ लेके आते हैं, क्योंकि इसको लेके आना है यहां तक यूरिनरी ब्लैडर में, तो ये पूरा का पूरा लेके आएंगे कलेक्टिंग डक्ट। कलेक्टिंग डक्ट के बाद ये पेपिलरी डक्ट है और पेपिलरी डक्ट के बाद इसको एक रीजन में भेजा जाता है, वो ही कहलाते हैं कैलेक्स। तो कैलेक्स एक कलेक्टिंग एरिया होते हैं जो यूरिन को कलेक्ट करके कहां तक इनको भेजना है, यूरिनरी ब्लैडर में। तो पहले आएगा ये जो आपको यहाँ एरिया दिख रहा है, जो कनेक्टिविटी लिंक है बेसिकली आपकी पेपिलरी डक्ट की और मेजर कैलेक्स या फिर रीनल पेल्विक की। तो जो रीनल पेल्विक मतलब कि ये वाला रीजन है और आपकी पेपिलरी डक्ट की जो कलेक्टिंग होती है, जो कनेक्टिंग होती है, वही आपके कैलेक्स कहलाते हैं। तो पेपिलरी डक्ट से पूरी की पूरी यूरिन ड्रेन आउट होके आती है आपके माइनर कैलेक्स में। माइनर मतलब छोटा रीजन है, फिर उसके बाद थोड़ा बड़ा हो गया वही रीजन, तो उसका नाम रख दिया गया मेजर। तो पहले माइनर कैलेक्स है, फिर आपका मेजर कैलेक्स आएगा एंड आपका आएगा फिर रीनल पेल्विस, और रीनल पेल्विस से होते होते ये पूरा यूरेटर और यूरिनरी ब्लैडर तक आता है। बिल्कुल ये भी कह सकते हैं कि जो आपका पेरेन्काइमा होता है वो फंक्शनल रीजन होता है। तो कॉर्टेक्स से आपका, क्योंकि देखिए नेफ्रॉन ऐसा होता है, अभी जब मैं आपको पूरा दिखाऊंगी तो एक किडनी में मिलियन ऑफ नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं, एक नेफ्रॉन तो प्रेजेंट है नहीं, तो एक ऐसा रीजन जहां से पूरा का पूरा कॉर्टेक्स से आपका मेड्यूला में एंटर कर रहा है, तो वो पूरा का पूरा फंक्शनल जोन ही जहां नेफ्रॉन आपका प्रेजेंट है, क्रॉस कर रहा है, उसी को पेरेन्काइमा कहा जाता है। ठीक, तो अब थोड़ा सा ब्लड वेसल्स के बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि किडनी का पूरा काम क्या है ब्लड के फिल्टरेशन में, तो ये जानना तो जरूरी ही है कि भाई किडनी जो है वहां पर कौन-कौन सी ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होंगी। चलिए, तो अब अगर आप देखें ब्लड वेसल सिस्टम के बारे में, तो यहां पर पूरा का पूरा आपका किडनी प्रेजेंट होता है, लेकिन इसमें आप देख रहे होंगे कि काफी सारी आपको ब्रांचेस दिख रही होंगी। तो मतलब जो आपका पूरा का पूरा ब्लड वेसल सिस्टम है वो मेन ब्रांच से फिर डिवाइड होगा, फिर फर्दर डिवाइड होगा, डिवाइड हो होके कुछ छोटी छोटी ब्रांचेस का फॉर्मेशन कर लेता है, और उन्हीं छोटी छोटी ब्रांचेस के कुछ स्पेसिफिक नाम भी हैं। तो बस वो ही स्पेसिफिक नाम क्या है वो हमें देखने हैं।
तो ये तो अब आप समझ गए कि आउटर मोस्ट कवरिंग कैप्सूल होगी, फिर आपका ये कॉर्टेक्स होगा और जहां से पिरामिड शुरू हो गए हैं दैट इज कॉल्ड मेड्यूला, ठीक। तो ये आप समझ गए। लेकिन अब हमें बात करनी है ब्लड वेसल सिस्टम की। तो ब्लड वेसल सिस्टम मतलब यहाँ पर आर्टरीज भी आएंगी और यहाँ पर वेन भी आता है। तो जब आप आर्टरीज की बात करेंगे तो मतलब वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करेंगी, और जब आप वेन की बात करेंगे तो मतलब वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करेंगी। तो रीनल आर्टरीज मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जा रही है किडनी में, और रीनल वेन मतलब जितना भी यहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है किडनी में उस सबको वापस लेके आएगी, और फिर किससे अटैच्ड होगी, आपकी इंफीरियर वेना कैवा से, और इंफीरियर वेना कैवा से ये पूरा का पूरा चला जाएगा आपके राइट एट्रियम में। तो बस वैसा ही है। लेकिन आपकी ये जो रीनल आर्टरी होती है, जब आगे चल के ये कुछ ब्रांच में डिवाइड हो रही है, देखिए आगे चल के जब ये कुछ ब्रांचेस में डिवाइड होती है, तो जब इसका पहला ब्रांच बनता है, रीनल आर्टरीज का जब पहला ब्रांच बनता है जो कुछ ऊपर की तरफ जाएगा नीचे की तरफ जाएगा, उसको कहा जाता है सेगमेंटल आर्टरी, क्योंकि अब ये सेगमेंट का फॉर्मेशन कर रही है। आर्टरीज जो है वो अपनी दो सेगमेंट में डिवाइड हुई, अपर में और लोअर में। तो जो अपर में जाएगी वो भी आपकी सेगमेंटल है, जो नीचे की तरफ आएगी दैट अगेन कॉल्ड सेगमेंटल। तो एक आर्टरी से जब दो सेगमेंट्स का फॉर्मेशन हुआ, दो ब्रांच का फॉर्म हुआ, तो पहला नाम आया सेगमेंटल आर्टरी। उसके बाद आती है, जैसे ही अब ये सेगमेंट में हुई, फिर इसको जाना है पूरे के पूरे पिरामिड में, तो अगेन ये डिवाइड हुई। देखिए जरा, ये सेगमेंट आर्टरी थी, इसकी एक और ब्रांच निकली, फिर ऐसे निकली और ऐसे करके ये पूरे के पूरे पिरामिड में जब धंसने लगती है, जब ये पिरामिड के एपेक्स रीजन पे पहुंचती है, जब ये आर्टरीज आपके कहाँ पिरामिड के एपेक्स रीजन में पहुंचती है, तो उसका नाम है इंटरलोबल या फिर इंटरलोबरल आर्टरीज, ठीक। तो इंटरलोबरल आर्टरीज मतलब कि क्या है कि ये आर्टरी आपके दो लोब के बीच में प्रेजेंट है। कौन कौन से लोब के, जैसे एक यहां पर और दूसरा ये, तो ये बीचों बीच प्रेजेंट है। तो सेगमेंटल आर्टरीज फर्दर बनाती हैं आपकी इंटरलोबरल आर्टरीज। मैं नाम भी दे देती हूँ, ये आपका फर्स्ट होगा जिसे रीनल आर्टरी कहा, ये दूसरा है सेगमेंटल, फिर ये आपका थर्ड है इंटरलोबार। फिर इसके बाद आती है आपके जब आगे और फर्दर डिवीजन होगा और ये बेस एरिया पे पहुंचेगी। किसके बेस एरिया पे पहुंची है? ये बेस एरिया पे पहुंची है पिरामिड के। तो यहां पर जो छोटी छोटी ब्रांचेस है इसको कहा जाता है आर्कुएट, तो ये कहलाती है आर्कुएट आर्टरीज। तो ये आपकी कौन सी फोर्थ नंबर की है। इसके बाद अगर आप फिफ्थ नंबर की बात करें तो ये कॉर्टेक्स तक पहुंच गई है, इसीलिए इसका नाम पड़ गया है कॉर्टिकल आर्टरीज या कॉर्टिकल रेडिएट आर्टरीज।
तो ऐसे करके जब ये अपनी छोटी छोटी ब्रांचेस में डिवाइड होती जाती है तो on the basis of reason इसके नाम भी चेंज होते जाते हैं। तो ये फर्स्ट है, second, third, fourth and fifth. और फिफ्थ जब ये बहुत छोटी ब्रांच में डिवाइड होके आपके कॉर्टेक्स रीजन पे पहुंची तो फाइनल इसका डेस्टिनेशन जो है that is called cortical radiate arteries. चलिए अब इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो वेन की बात करते हैं। तो वेन मतलब इसको क्या करना है, पूरे के पूरे लेके आना है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में। तो यहां पर भी आपका वैसे ही सेम नाम होता है, बस जहां आर्टरीज है वहां पर नाम हो जाएगा वेन। तो अगर आप फर्स्ट बात करेंगे तो यहां पर आपका मेंशन है दैट इज रीनल वेन। ये वेन है, मैं इसको ब्लू कलर में लिख रही हूं। तो पहला है रीनल वेन। इसमें सेगमेंटेशन की बात नहीं है, बहुत सी बुक में इसका नाम लिखा रहता है दैट इज रीनल सेगमेंटेशन, लेकिन यहां पर नाम नहीं है। अगर आप चाहें तो ऐड भी कर सकते हो, नहीं करना है तो कोई बात नहीं। जैसे यहां पर ये सेगमेंट में डिवाइड हुई दैट इज सेगमेंटल आर्टरी, वैसे ही ये वेन भी आपकी सेगमेंट में डिवाइड हुई है तो वो आपकी सेगमेंटल वेन भी कहलाती है। उसके बाद जब ये फर्दर डिवाइड हुई है, लोब में पहुंची है, तो ऑब्वियस सी बात है ये सेकंड अगर दे दे तो ये क्या है आपका इंटर लोबर वेन। फिर इसके बाद जब ये नीचे आती है थर्ड नंबर तो ये बनाती है आर्कुएट वेन। फिर जब फोर्थ ये कॉर्टेक्स रीजन में पहुंची है तो इसने बनाया है आपका कॉर्टिकल रेडिएट वेन। तो ये पूरा का पूरा उसका डिवीजन होता है कि कैसे एक रीनल आर्टरीज और वेन पूरे के पूरे किडनी के स्ट्रक्चर को कवर करती हैं, लेकिन कैसे अपनी ब्रांचेस में डिवाइड होके। तो ये इनका सीक्वेंस होता है पूरा का पूरा वेन का, और ये आपका कहलाता है blood vessel system of the kidney. ठीक, चलिए तो ये आपकी स्टोरी है। आगे चल के ये पूरा का पूरा सिस्टम हमें पढ़ना है, पूरा का पूरा ब्लड फ्लो हमें पढ़ना है, कैसे इसका ब्लड फ्लो आर्टरीज में आएगा, कैसे फिर आपका वेसल्स में आएगा, वेन, इसके बीच में भी कुछ आपकी कैपिलरीज होती हैं, उनका क्या नाम है वो हम आगे चल के एक एक करके पढ़ेंगे। पहले आप ये बताइए कि ये आपको सेगमेंटेशंस वगैरह समझ में आए कि कैसे ब्रांच जो है वो डिवाइड होगी।
चलिए, समझ में आया है तो अच्छी बात है। अब हम बात करने वाले हैं blood supply of the nephron, क्योंकि अभी हमने केवल और केवल कहाँ की बात करी है, अभी हमने पूरी ब्लड वेसल्स की बात कर ली कि ये किडनी में कहाँ तक कॉर्टिकल रीजन में पहुंच गई, लेकिन नेफ्रॉन में अलग से ब्लड सप्लाई होती है। ये जो आर्टरीज हैं नेफ्रॉन में जाने वाली, अब मैं आपको एक चीज बताऊं, डायग्राम में अगर आप देखेंगे तो यहां पर कोई भी वेन नहीं जाती। नेफ्रॉन में अगर आप बात करेंगे तो नेफ्रॉन में कोई भी वेन जो है एज सच इंसर्ट नहीं होती, क्योंकि नेफ्रॉन एक फंक्शनल यूनिट है जो कि क्या करेगी, आपके ऑक्सीजनेटेड ब्लड को प्योर ब्लड में आप कन्वर्ट करेगी। जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड था जिसमें आपके कुछ न्यूट्रिएंट्स थे, साथ ही साथ जीनोबायोटिक कंपाउंड थे, उन सारे के सारे ब्लड को ये क्या करने वाली है, प्योर करने वाली है। इसीलिए अगर आप नेफ्रॉन में ब्लड सप्लाई की बात करते हैं तो यहां पर केवल और केवल आपके आर्टियोल्स की बात होती है, और आर्टियोल्स मतलब ये आगे चल के आप कैपिलरी बनाने वाले हैं। तो जब भी हम नेफ्रॉन में ब्लड सप्लाई की बात करते हैं तो यहाँ पर आर्टियोल्स और कैपिलरी नेटवर्क की बात होती है, यहाँ पर आर्टरीज या वेन की कोई बात नहीं होती, क्योंकि यहां से क्या शुरू होगा, आपका आर्टियोल शुरू होगा। आर्टियोल मतलब कि आर्टरीज की स्मॉलेस्ट ब्रांचेस हैं, तो वो होंगी आपकी आर्टियोल, और फर्दर वो आपका एक नेटवर्क बनाएंगी दैट इज कॉल्ड कैपिलरी। चलिए, तो अगर आप यहां पर देखें तो ये पूरा का पूरा आपका क्या होता है, कैपिलरी नेटवर्क होता है। और चूंकि ये प्रेजेंट कहाँ है, आपके ग्लोमेरुलस में प्रेजेंट है, तो इस कैपिलरी का ऑब्वियसली नाम है, नाम होना चाहिए ग्लोमेरुलस कैपिलरी, जो आगे चल के मैं आपको दिखाऊंगी। फिर इसके बाद अगर आप देखेंगे तो इसके दो आर्टियोल हैं, एक आर्टियोल का नाम रखा गया है एफरेंट आर्टियोल और दूसरा रखा गया है ईफरेंट आर्टियोल। तो ये जो एफरेंट आर्टियोल है कुछ इस तरीके का एरो का फॉर्मेशन करता है, और जो ईफरेंट आर्टियोल है वो अंदर की तरफ एरो, बाहर की तरफ एरो को रिप्रेजेंट कर रहा है, और एफरेंट जो है वो अंदर की तरफ रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब ये है कि एफरेंट आर्टियोल से कोई ना कोई चीज अंदर की तरफ आ रही है और इफरेंट से कोई ना कोई चीज बाहर की तरफ आ रही है। तो क्या अंदर की तरफ आएगा, ब्लड ही आएगा, क्योंकि आर्ट्रियोल है तो कौन सा ब्लड आएगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है। अगर आप नेफ्रॉन में अंदर आने की बात करें इस कैपिलरी में तो वो आता है एफरेंट की मदद से, और ये बाहर कैसे जाएगा, आपकी इफरेंट आर्टियोल की मदद से, और कुछ ऐसे करके इसका पूरा का पूरा डायरेक्शन होता है। इसके बाद ये जाता है आपकी पेरिटिब्यूलर कैपिलरी में। पेरिटिब्यूलर कैपिलरी में जाने के बाद अब ये देखिए नेफ्रॉन में ये साइड की तरफ, क्योंकि ये पूरा का पूरा आपका कैप्सूलर स्ट्रक्चर था, यहाँ केवल और केवल आर्टरीज थी।
अब जो है आपकी यहां से अटैच होगी वेन, जिसे कहा जाएगा कॉर्टिकल रेडिएट वेन। कॉर्टिकल क्यों कहा जाएगा? क्योंकि नेफ्रॉन जो है वो आपके कॉर्टेक्स रीजन में, अगर आप इस रीजन की बात करें तो ये कॉर्टेक्स एरिया में, इसीलिए वेन कौन सी होगी आपकी, वो वेन होगी आपकी कॉर्टिकल रेडिएटेड वेन। और इसके बाद ये पूरा का पूरा बासा रेक्टा, बासा रेक्टा अगेन एक थोड़ा सा डिप्रेशन होता है अंदर की तरफ, इस ट्यूब्यूलर कैपिलरी जब लॉन्ग हो जाती है उसी को कहा जाता है बासा रेक्टा। तो कुछ इस तरीके से पूरा का पूरा उसका क्या हो जाता है, मूवमेंट होता है। तो ये ब्लड सप्लाई नेफ्रॉन की बात है, लेकिन जो नेफ्रॉन का फंक्शनल कैप्सूलर या फिल्टरेशन रीजन है वहां केवल और केवल आपकी आर्टरीज रहेंगी। उसके बाद आपकी पेरिट्यूबुलर कैपिलरी एंड फाइनली ये पेरिट्यूबुलर कैपिलरी आगे जाके यहां पर अटैच हुई है, जो कि है आपका कॉर्टिकल रेडिएटेड वेन। और अब जाके ये जो ब्लड है वो क्योंकि कैसा बन गया होगा, डीऑक्सीजनेटेड, तो अब ये बाहर पूरा आपके कॉर्टिकल से फिर आपका लोबुलर और आर्क्यूएट वेन से सीधा का सीधा बाहर की तरफ हो जाएगा। अब ये बताओ आपस में आप लोग इतनी ज्यादा बात क्यों करते हैं? जैसे या तो फिर ऐसा है भाई कि आपको ये सारी चीजें बहुत बेसिक लग रही हैं जो मैं पढ़ा रही हूँ, लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं कि बेसिक्स हम हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं, हमने शुरू से ही बेसिक्स पढ़े हैं, लेकिन उसके बाद भी हमारी उन कोई कमांड नहीं होती। अगर हम सोचे कि हमने इतना पढ़ लिया और मैं अगर आपसे अभी भी कोई कनेक्टेड क्वेश्चन पूछ लूं, अगर इसी से रिलेटेड मैं आपको एक एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चन डिजाइन करके पूछ लूं कि कोई पर्सन है उसके लिए ये दिक्कत हुई, ये दिक्कत हुई, तो जरा बताइए एफरेंट में फ्लो कैसा होगा, इफरेंट में, तो आप उतना नहीं बता पाओगे। तो अपने आप को मतलब इतना ज्यादा कि भाई हमने स्कूल लेवल पे नेफ्रॉन का डायग्राम आता, अच्छा वही मैंने कहा कि आपने ये सारी चीजें पढ़ ली हैं, लेकिन आप कोशिश करिए ध्यान से सुनने की, क्योंकि मैं आपको पूरी की पूरी कनेक्टिविटी बैठाने की कोशिश कर रही हूं कि कहां से ये पूरा का पूरा ब्लड सर्कुलेशन शुरू हुआ है। इसीलिए मैं बार बार कहती हूँ कि ये यहां से आए, मुझे पता है कि अब आपको याद हो गई हैं चीजें कि भाई जो ब्लड है वो एओर्टा के थ्रू आपके लेफ्ट वेंट्रिकल से होते हुए आना है, लेकिन मैं बार बार क्यों आपको बोलती हूँ, इसीलिए जिससे आप ज्यादा से ज्यादा कनेक्टिविटी बैठा लें, क्योंकि इस यूनिट में जितने भी क्वेश्चंस आते हैं ना वो सारे के सारे ब्लड प्रेशर और ब्लड वॉल्यूम से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। इसमें पूछा जाता है कि अगर आप ब्लड प्रेशर को कम करें, ज्यादा करें, कोई हार्मोन का सिक्रेशन कर दें, अगर आयंस का लेवल बढ़ा दें तो किडनी पे क्या इफेक्ट होगा। तो उससे पहले चीजों को बहुत अच्छे तरीके से जानना जरूरी है। तो कृपया करके आपस में मत बातें कीजिए, जो मैं बता रही हूं उसको सुनने और समझने की कोशिश कीजिए।
ठीक, तो ये आपका नेफ्रॉन का होगा। चलिए ठीक है, अब आप समझ गए कि ब्लड सप्लाई कैसे है, तो समझ जाएंगे। अब इसके बाद ये पूरा का पूरा एक फ्लो डायग्राम है जिसमें एक कनेक्शन बताया गया है कि कैसे कैसे ब्लड जो है सबसे पहले आपकी किडनी और नेफ्रॉन में वो कैसे पहुंचेगा और कैसे जो है वो वापस आता है। तो देख लीजिए, सबसे पहले अगर ऑक्सीजनेटेड ब्लड की बात करें तो रीनल आर्टरीज से होते हुए सेगमेंटल आर्टरीज, फिर आपका interlobar arteries, arcuate arteries, cortical, फिर इसके बाद ईफरेंट में आए, एफरेंट में आएगा। एफरेंट मतलब कि जो ब्लड को लेके जा रही है ग्लोमेरुलस तक। फिर उसके बाद ये पहुंच जाएगा एफरेंट से होते हुए कैपिलरी, और कौन सी कैपिलरी? ग्लोमेरुलर कैपिलरी में। फिर ये ईफरेंट से वापस आ जाएगा, कहां से वापस आ जाएगा? ग्लोमेरुलर कैपिलरी से ये वापस आ जाएगा। तो ये डायग्राम उसी के कंटिन्यूएशन में है। तो देखिए एफरेंट आर्टरीज या एफरेंट आर्टियोल में ये आया, उसके बाद ये कहां पहुंचेगा? पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में। तो जरा आप मुझे बता दीजिए भाई, बहुत बेसिक डायग्राम था नेफ्रॉन, आपने बहुत पहले पढ़ा। तो पेरीट्यूबुलर कैपिलरी, ईफरेंट और एफरेंट आर्टरीज में क्या या आर्टियोल में क्या फर्क होता है, चलिए फटाफट बताइए जरा। इसके बाद ये जैसे ही आपका पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में आएगा, फिर ये फर्दर आ जाता है आपकी पेरीट्यूबुलर वेन में आएगा, वेन्यूल्स में आएगा क्योंकि स्मॉलेस्ट यूनिट है। इसके बाद इसकी वेन जो है शुरू हो जाएंगी, तो सबसे पहले कॉर्टिकल में आएगा, फिर आर्क्यूएट में आएगा, इंटरलोबार में आएगा और फिर इसके बाद आता है आपके रीनल वेन में। तो ये पूरा का पूरा आपका फ्लो होता है कि कैसे ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपकी किस एरिया से किडनी में एंटर होगा, उसके बाद वो कहां कहां से होते हुए आपके ग्लोमेरुलस कैपिलरी से होते हुए वापस आ जाएगा और रीनल वेन के थ्रू इसको भेज दिया जाएगा इंफीरियर वेना कैवा में, और इंफीरियर वेना कैवा से ये हार्ट में पहुंच जाएगा।